इन दिनों प्रदेश में बर्ड फ्लू की दस्तक से लोगों में भै का माहौल पैदा हो गया है चम्बा में भी इस बिमारी को लेकर जिला उपायुक्त द्वारा निर्देश जारी किये गए हैं ताकि समय पर बर्ड फ्लू के संकट पर काबू पाया जा सके कोरोना के बाद प्रदेश में इन दिनों बर्ड फ्लू को लेकर लोगों में डर का माहौल पैदा हो गया है जिला चम्बा में भी इस बिमारी को देखते हुए जिला उपायुक्त द्वारा दिशा निर्देश जारी किये गए हैं इस बारे में जानकारी देते हुए एनिमल हस बेंडरी डिप्टी डिरेक्टर राजेश सिंग ने बताया कि बर्ड फ्लू की बिमारी पानी में रहने वाले प्रवासी पक्षियों में पाई जाती है जो पक्षी एक स्थान से दूसरे स्थान पर कई किलोमेटर का सफर तै करके आते हैं और अभी हिमाचल के पॉंग डेम मे प्रवासी पक्षी पहुँचे हुए हैं जिस कारण हिमाचल में बर्ड फ्लू का अलट जारी किया गया है उन्होंने कहा कि इसके लिए विफाक द्वारा जिला में पांच सब डिवीजन में टीमें बनाई गई हैं जो जिला के एक हजार तीन मुर्गी पालकों और बनाये गए हैं जहां पर दिन रात निगरानी की जा रही हैं एड़ेज़्ुरी में इसमें पास की थी जिन्हों ने यह बुला था कि हम रैपर्ट रस्मांस टीम में बनाए एब यहां हाँ अपने हर जिले के लिए है और हमने हर जिले अपने DRIशन लैबले पांश सब डिवीजन पर रैपर रस्मांस टीम में बना दी हैं उसमें एक ब चम्बा में हमारे पास 2003 है इसनी हम पास आप पास स्टेंटी जो हैं पॉर्टी वाले पास जो चिकन पोल्टी आता है जैसे कि अपर पास तीन जगह है कि टुन्वटी एक घाटली एक लडू है सिटी चैनल के लिए चंबा से पुनीत मलहोतरा की रिपोर्ट